Hi guys, welcome to current affairs funda. मैं हूं अभिषेक शर्मा और फ्रेंड्स इस वीडियो में हम नवंबर सेकंड वीक के सभी Current Affairs कवर करने वाले हैं। तो जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs नहीं देख पाते हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने Current Affairs कवर कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who among the following Indian diplomat has been elected to the United Nations Advisory Committee on Administrative and Budgetary Questions? The correct answer is option B. तो विदिशा मैत्रा, इन्हें प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है। फ्रेंड्स 1946 से भारत इस समिति का सदस्य रहा है। इस समिति के 16 सदस्यों का चयन यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली द्वारा किया जाता है। विदिशा मैत्रा जिस पद के लिए चुनी गई हैं वह एशिया पैसिफिक ग्रुप में अकेला पद है। इनके अलावा इराक के कैंडिडेट अली मोहम्मद फेक इस रेस में थे। फ्रेंड्स विदिशा मैत्रा भारत की पहली राजनयिक बनी थी जिन्होंने पिछली बार संयुक्त राष्ट्र महासभा में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का पूरा नाम लिया था। विदिशा ने इमरान खान का नाम इमरान खान नियाजी ये नाम लिया था। अब इस नियाजी शब्द में क्या खास है? तो फ्रेंड्स आपको बता दूं कि 1971 की भारत पाकिस्तान की लड़ाई में पाकिस्तान की ओर से जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर ये साइन किया गया था, तो ये साइन किया था पाकिस्तान के आर्मी जनरल ए ए के नियाजी ने। इन्हें भारत ने प्रिजनर ऑफ वॉर भी बना लिया था। साथ ही फ्रेंड्स जो ये कमेटी है ये यूनाइटेड नेशंस के बजट की रिपोर्ट को एग्जामिन करती है, उसका परीक्षण करती है। फ्रेंड्स एक बात आप और याद रखना, टी एस तिरुमूर्ति ये न्यूयॉर्क में भारत की ओर से यूनाइटेड नेशंस में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं और इन्हीं के साथ इंद्रमणि पांडे ये जिनेवा इन स्विट्जरलैंड यहाँ पर भारत की ओर से यूनाइटेड नेशंस के लिए परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो ये दोनों आप याद रखना, इनमें अंतर है, एक जिनेवा में है और दूसरे न्यूयॉर्क में है। आगे बढ़ते हैं। Recently which country removed the East Turkestan Islamic Movement from its list of terrorist organisation? The correct answer is option C. तो हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने पूर्वी तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट को आतंकवादी संगठनों की अपनी सूची से हटा दिया है। और फ्रेंड्स ये न्यूज़ इसलिए चर्चा में रही क्योंकि क्योंकि चाइना ने इस बात का खुला विरोध किया है। फ्रेंड्स जो ये ETIM है यानी ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, ये एक इस्लामिस्ट इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिसे कि उइघर जिहादिस्ट इन्होंने इसको फाउंड किया है इन वेस्टर्न चाइना। तो फ्रेंड्स चाइना समेत कई सारे देश हैं जो इसको टेरर ग्रुप मानते हैं। Recently Pakistan transferred the management of the Kartarpur Sahib Gurdwara from a Sikh body to a separate trust. In which district the Kartarpur Sahib Gurdwara is located?
The correct answer is option B. तो हाल ही में पाकिस्तान ने एक सिख ट्रस्ट से करतारपुर साहिब गुरुद्वारा के प्रबंधन को एक अलग ट्रस्ट में स्थानांतरित कर दिया है। और करतारपुर साहिब गुरुद्वारा ये फ्रेंड्स पाकिस्तान के नरोवाल डिस्ट्रिक्ट में है, अक्रॉस रिवर रावी। और इसका जो इनॉग्रेशन हुआ था वो 9 नवंबर 2020 को किया गया था। तो पहले ये जो है एक सिख बॉडी के पास था इसका प्रबंधन, और अब ये प्रबंधन दे दिया गया है इवैक्यू ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड को, जो कि एक नॉन सिख बॉडी है। और फ्रेंड्स ये तो आपको मालूम होगा कि जो करतारपुर साहिब गुरुद्वारा है ये सिख फेथ के जो फाउंडर रहे हैं गुरु नानक देव, इनका फाइनल रेस्टिंग प्लेस रहा है। और जो ये करतारपुर साहिब कॉरिडोर है इसकी लंबाई है 4.7 किलोमीटर्स। फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है ये एक एग्जाम में पूछा गया था, मेरे पास उसकी कटिंग नहीं मिली, वरना मैं आपको जरूर दिखाता। तो ये याद रखना कि जो करतारपुर साहिब गुरुद्वारा है ये पाकिस्तान के नरोवाल डिस्ट्रिक्ट में है। आगे बढ़ते हैं। Which state assembly passed a bill to give 75% reservation in the private sector to cover to job seekers from the state? The correct answer is option B. तो हरियाणा राज्य की विधानसभा ने राज्य के नौकरी चाहने वालों को निजी क्षेत्र में 75% आरक्षण देने के लिए एक विधेयक पारित किया है। और फ्रेंड्स हरियाणा के सीएम है मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य और डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं दुष्यंत चौटाला। कैपिटल है चंडीगढ़, जो कि पंजाब की भी कैपिटल है, ये एक यूनियन टेरिटरी है। और अगर हम बात करें हरियाणा के बॉर्डर्स की तो ये पंजाब, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और दिल्ली से अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है। फ्रेंड्स अगर हम हरियाणा से जुड़े हाल ही के Current Affairs की बात करें तो हरियाणा ने एक मुख्यमंत्री परिवर्तन योजना भी लॉन्च की है। साथ ही हरियाणा गवर्नमेंट ने मेरा पानी मेरी विरासत स्कीम इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही हरियाणा के सीएम ने परिवार पहचान पत्र इसको लॉन्च किया है। तो ये एक 8 डिजिट यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है। तो फ्रेंड्स इसमें और आधार में क्या अंतर है? तो ये जो नंबर है ये केवल फैमिली को दिया जाएगा, जबकि आधार तो हर एक इंडिविजुअल को दिया जाता है। तो ये सभी Current Affairs कोई पिछले कुछ महीनों के हैं, ये केवल आपके रिवीजन पर्पस के लिए हैं। इनको अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप खुद से गूगल पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। Prime Minister Narendra Modi launched RoPax service between Hazira and Ghogha in which state? The correct answer is option B. तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात राज्य में हजीरा और घोघा के बीच रोपैक्स सेवा शुरू की है। फ्रेंड्स रोपैक्स का मतलब है roll on roll off passengers. और आप साथ ही आपको मैं ये भी बता दूं कि इंडिया का पहला सीएनजी टर्मिनल ये गुजरात के भावनगर में सेटअप किया जा रहा है और इंडिया का पहला केमिकल टर्मिनल ये गुजरात के दहेज में स्थित है। और गुजरात के सीएम है विजय रूपानी, यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत और कैपिटल है गांधीनगर।
Which IIT launched first Jai Krishna memorial lecture? The correct answer is option D. तो आईआईटी रुड़की ने पहला जय कृष्ण मेमोरियल लेक्चर लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स, इस लेक्चर को एड्रेस किया है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं पी के मिश्रा जी ने। और इसका जो थीम रहा है वो रहा है COVID nineteen and the future of disaster risk management in India. साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम आईआईटी रुड़की से जुड़े Current Affairs की बात करें तो आईआईटी रुड़की ने एक डिसइंफेक्शन बॉक्स जिसका नाम यूनिसेवियर बॉक्स है, इसको हाल ही में लॉन्च किया था। और आईआईटी रुड़की ने एक low cost portable ventilator launch किया था जिसका नाम था प्राण वायु। तो ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं आईआईटी से रिलेटेड, तो आप इनको याद रखना। Which PSU has signed MOU with the Department of Chemicals and Petrochemicals recently to achieve the revenue target of rupees 451 crore in fiscal year 2020-21? The correct answer is option A. तो HIL India Limited ने वित्त वर्ष 2020-21 में चार सौ इक्यावन करोड़ रुपए के राजस्व लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हाल ही में रसायन और पेट्रो रसायन विभाग के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, जो ये HIL India Limited है ये ministry of chemicals and fertilisers के अंडर काम करती है। John Pombe Magufuli has been sworn in as president of which country? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स, ये इनका सेकंड टर्म है, यानी जॉन पोम्बे मुगुफुली, इनको तंजानिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली गई है इनके द्वारा। और फ्रेंड्स, जो तंजानिया की कैपिटल है वो है डोडोमा और करेंसी है Tanzanian shilling. In which IIT Union Education Minister Ramesh Pokhriyal inaugurated an international webinar titled Bharat Teerth? The correct answer is option D. तो आईआईटी खड़गपुर में केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने भारत तीर्थ नामक अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का उद्घाटन किया है। और फ्रेंड्स, अगर हम आईआईटी खड़गपुर से जुड़े Current Affairs की बात करें तो एल्डरली पीपल के लिए आईआईटी खड़गपुर ने एक केयर फॉर यू इस ऐप को लॉन्च किया था। साथ ही आईआईटी खड़गपुर ने एक ई क्लासरूम सॉफ्टवेयर डेवलप किया है जिसका नाम है दीक्षक। और आईआईटी खड़गपुर ने एक काफ़ी low cost COVID test launch किया था फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, जो कि एक घंटे के अंदर रिजल्ट देता है। इसका नाम है कोविरैप। और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी खड़गपुर ने ये फ्रेंड्स जो टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग है तो Top 100 में केवल भारत का इकलौता इंस्टीट्यूट है जो Top 100 में जगह बना पाया है। तो ये भी आप याद रखना, ये क्वेश्चन तो काफ़ी आते हैं रैंकिंग वाले, तो इसमें पूछा जा सकता है कि कौन सा institute Times Higher Education impact ranking 2020 में आने वाला इकलौता इंस्टीट्यूट है, तो आंसर होगा आईआईटी खड़गपुर। साथ ही फ्रेंड्स, आईआईटी खड़गपुर ने अपने कैंपस में academy of classical and folk arts इसको शुरू किया है।
Who among the following inaugurated international Shatavadhanam event? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स हमारे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने अंतर्राष्ट्रीय शतावधानम कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। तो जो अवधानम है ये एक साहित्यिक परफॉर्मेंस है जिसमें मुश्किल साहित्यिक पहेलियों को हल करना, कविताओं को सुधारना और ऐसे कई कार्यों को एक साथ करने की एक व्यक्ति की क्षमता की परीक्षा करना शामिल है। What are Sitar G Y T I and Srishti G Y T I? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स ये जो दोनों नाम है ये अवार्ड्स हैं। तो सितार जी वाई टी वाई का मतलब है students innovation for advancement of research exploration Gandhian young technological innovation, और सृष्टि जी वाई टी वाई का अर्थ है society for research and initiatives for sustainable technological innovations Gandhian young technological innovations. तो फ्रेंड्स ये दोनों ही कैटेगरी हैं और ये awards union minister of minister union minister in ministry of health and family welfares doctor Harshvardhan ने छात्रों द्वारा रिसर्च की दिशा में किए गए इनोवेशंस के लिए दिए हैं। How many centres has been have been approved by the sports ministry as the Khelo India centre of excellence? Friends ये क्वेश्चन में have been है तो आप इसको करेक्ट कर लेना। The correct answer is option six. तो खेल मंत्रालय ने Khelo India centre of excellence के रूप में छह केंद्रों को मंजूरी दी है और फ्रेंड्स इनका बजट रहेगा रुपीज सिक्सटी सेवन करोड़। और जो जिन स्टेट्स में आएंगे इनका नाम है Assam, Maharashtra, Madhya Pradesh, Meghalaya, Sikkim and union territory of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. Friends साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 ये हरियाणा के पंचकुला शहर में होंगे और इस साल यानी 2020 के जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए ये आसाम के गुवाहाटी में हुए हैं। आगे बढ़ते हैं। Recently ISRO launched PSLV C forty nine carrying India's latest earth observation satellite E O S zero one. How many customer satellites were part of this launch? The correct answer is option C. तो हाल ही में इसरो ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह EOS यानी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जीरो वन को PSLV C forty nine से प्रक्षेपित किया। तो साथ ही फ्रेंड्स इसके साथ नाइन कस्टमर अब उपग्रह भी भेजे गए हैं और ये नाइन कस्टमर सैटेलाइट्स किन कंट्रीज के हैं? तो लिथुआनिया की एक है और लग्जमबर्ग के फोर और यूनाइटेड स्टेट्स की फोर सैटेलाइट्स इसमें शामिल रही हैं। इसरो के चीफ हैं के सिवन और हेडक्वार्टर है इसरो का बेंगलुरु में। और फ्रेंड्स इसरो की जो कमर्शियल आर्म है ये है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। तो इसी के साथ ये समझौता किया गया था कस्टमर सैटेलाइट्स भेजने के लिए। फ्रेंड्स इस जब ये लॉन्च हुआ था तो इस पर एक पूरी फुली डेडिकेटेड वीडियो हमने आपको प्रोवाइड की कराई थी जिसमें पूरी जानकारी दी गई है इस लॉन्च के बारे में, तो आप उसको ज़रूर देखें। काफ़ी काफ़ी जानकारी वाली उसमें बातें बताई गई हैं इसरो से रिलेटेड और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड से related. Alassane Ouattara has been reappointed as the president of which country? The correct answer is option C. तो अलासेन ओटारा को आइवरी कोस्ट के प्रधान राष्ट्रपति के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। और फ्रेंड्स जो ये आइवरी कोस्ट है इसकी जो कैपिटल है ये है यामोसोक्रो और करेंसी है West African CFA franc. Who has been appointed as the new Chief Information Commissioner? The correct answer is option D. Yashvardhan Kumar Sinha को नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। और फ्रेंड्स इनको ये शपथ दिलाई है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने और इनका टेन्योर रहेगा तीन साल के लिए। Friends section 12 of RTI act के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का गठन किया हुआ है। इसमें चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के साथ 10 से ज़्यादा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर नहीं हो सकते। सिलेक्शन कमेटी में Prime Minister of India, leader of opposition in Lok Sabha और एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर शामिल रहते हैं जिन्हें प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करते हैं। और फ्रेंड्स जो ये चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं ये पाँच साल के लिए नियुक्त किए जाते हैं और ये री अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। लेकिन यशवर्धन कुमार सिन्हा का कार्यकाल तीन साल का रहेगा क्योंकि तीन साल बाद ये पैंसठ साल के हो जाएंगे। और फ्रेंड्स इसमें नए इंफॉर्मेशन कमिश्नर भी नियुक्त किए गए हैं, उदय माहूरकर, हीरालाल समरिया और सरोज पुन्हानी। तो इसी तरह अब जो नई स्ट्रेंथ हो गई है इस कमीशन की, तो छः तो अब इसमें इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स हैं और साथ ही एक हैं इसमें chief information commissioner. Who among the following directors has been selected for the JC Daniel Award? The correct answer is option C. तो जेसी डेनियल पुरस्कार के लिए हरिहरन को चुना गया है। फ्रेंड्स जो ये जेसी डेनियल अवार्ड है ये केरल का हाईएस्ट अवार्ड है इन मलयालम सिनेमा और ये दिया जाता है outstanding contribution to Malayalam cinema के लिए। और इसमें जो कैश प्राइस है वो है फाइव लाख रुपीस। फ्रेंड जो ये जेसी डेनियल हैं इन्हें फादर ऑफ मलयालम सिनेमा कहा जाता है। केरल के सीएम है पिनराई विजयन, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान और केरल की कैपिटल है Thiruvananthapuram. Syska group named whom as its new brand ambassador?
The correct answer is option C. तो सिस्का ग्रुप ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में एक्टर राजकुमार राव को नियुक्त किया है। इससे पहले सिस्का के जो ब्रांड एम्बेसडर थे वो थे इरफान खान, उनकी डेथ हो गई थी, तो उसके बाद अब राजकुमार राव को इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। Who has been appointed as the chairperson of the Commission for Air Quality Management? The correct answer is option A. वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है एम एम कुट्टी को। फ्रेंड्स, केंद्र सरकार ने दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग का गठन किया है और एम एम कुट्टी के अलावा चौदह और सदस्य इसमें शामिल रहेंगे। इस कमीशन ने बाईस साल पुरानी ई पी सी ए यानी environmental pollution prevention and control authority इसको रिप्लेस किया है। Who among the following chaired the virtual global investor roundtable 2020? The correct answer is option B. तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने virtual global investor round table 2020 इसकी अध्यक्षता की है। और फ्रेंड्स, जो ये राउंड टेबल रही है इसको ऑर्गेनाइज किया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने with national investment and infrastructure fund के साथ मिलकर। और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बात और याद दिलाई कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन इसके तहत भारत जो है 1.5 ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा। फ्रेंड्स, ट्रिलियन में वन के बाद ट्वेल्व जीरो आती हैं और बिलियन में वन के बाद नाइन जीरोज आती हैं और मिलियन में आती हैं सिक्स जीरोज, तो ये आप याद रखना। और जो ये राउंड टेबल हुआ है ये एक अपॉर्चुनिटी देता है ग्लोबल इन्वेस्टर्स को कि वो इंडिया में जो इन्वेस्टमेंट है उसको ग्रो कर सके, उसके लिए अपने रास्ते खोल सकें। Who has been conferred with Bharat Ratna Doctor Ambedkar Award by Maharashtra Governor for COVID nineteen relief? The correct answer is option B. तो सुनील सेठी को कोविड नाइन्टीन राहत के लिए महाराष्ट्र के राज्यपाल द्वारा भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, मुंबई में जो डब्बा वालाज हैं तो उनके लिए इन्होंने जो फूड सप्लाई है वो अरेंज कराई, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के तहत उनका काम जो है बिल्कुल ठप हो गया था। तो काफ़ी साइलेंटली सुनील सेठी ने ये काम किया है और उसी की बदौलत उनको इस सम्मान से अब नवाजा गया है। और फ्रेंड्स, महाराष्ट्र के गवर्नर हैं Bhagat Singh Koshyari. Recently Indian Armed Forces carried out exercise Bull Strike at Teressa Island. The island is located in which state or UT? The correct answer is option D. तो हाल ही में भारतीय सशस्त्र बलों ने टेरेसा द्वीप में एक्सरसाइज बुल स्ट्राइक को किया है और यह द्वीप है अंडमान एंड निकोबार में, बेसिकली निकोबार द्वीप समूह में है ये।
और फ्रेंड्स एक बात आप और याद रखना कि जो, अ, इंडिया की पहली और ओनली ट्राई सर्विस है ये अंडमान एंड निकोबार में है। और अगर हम यहाँ की फेमस ट्राइब्स की बात करें तो जरावा, ओंगी, अंडमानीज, सेंटिलीज, करेन और शोम्पेन ये यहाँ की प्रमुख ट्राइब्स हैं। और फ्रेंड्स, अ, जो अंडमान एंड निकोबार है इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है देरे-, देवेंद्र कुमार जोशी। ये, अ, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ भी रह चुके हैं भारत के और ये फर्स्ट नेवी चीफ हैं जिन्होंने रिज़ाइन किया हुआ है। 2014 में इन्होंने चीफ ऑफ नेवल स्टाफ से अपना रेजिग्नेशन दे दिया था। और अंडमान एंड निकोबार की कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर। ये आप यहाँ से देख सकते हैं निकोबार आइलैंड के नॉर्थ ईस्ट में टेरेसा आइलैंड है। Reserve Bank of India has granted its approval to Maple Group to acquire up to 9.99% stake in which bank? The correct answer is option B. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने आरबीएल बैंक में 9.99% हिस्सेदारी हासिल करने के लिए मेपल ग्रुप को अपनी मंजूरी दे दी है। आरबीएल बैंक का हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। अपनों का बैंक, ये इसकी टैगलाइन है। Recently Trailblazers won the women's T twenty challenge title. Who is the captain of this team? The correct answer is option C. तो हाल ही में ट्रेल ब्लेजर्स ने महिला टी ट्वेंटी चैलेंज खिताब जीता है और इसकी कप्तान है स्मृति मंधाना। फ्रेंड्स जो ये चैंपियनशिप है इसको आप महिलाओं का आईपीएल भी कह सकते हैं और इसके जो टाइटल स्पॉन्सर हैं वो है रिलायंस जियो। तो स्मृति मंधाना की जो ट्रेल ब्लेजर्स है इन्होंने हरमनप्रीत कौर की सुपरनोवास को फाइनल में हराया है। और फ्रेंड्स 2018 में टाइटल हुआ था और ये वाला जो टाइटल है ये इसका थर्ड एडिशन रहा है। इससे पहले की जो दो एडिशन है ये हरमनप्रीत कौर की सुपरनोवा ने ही जीते हैं। और इस बार जो प्लेयर ऑफ सीरीज रही हैं वे हैं राधा यादव। तीन टीम इसमें शामिल रहती हैं, Supernovas, Trailblazers and Velocity. Who is the new president of Hockey India? The correct answer is option D. तो ज्ञानेंद्रो निंगोम्बम इनको हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में बनाया गया है। और हॉकी इंडिया का हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। 20 मई 2019 को इसे बनाया गया था और इंडियन हॉकी फेडरेशन को डिसमिस किया गया था तब इसे बनाया गया था। Which social networking company launched Art House service in India to support brands in creating and optimizing video content? The correct answer is option A. तो ट्विटर ने वीडियो कंटेंट बनाने में ब्रांडों का समर्थन करने के लिए भारत में आर्ट हाउस सेवा की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स ट्विटर जो है इसको 2006 में बनाया था Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone and Evan Williams ने। और इसका हेडक्वार्टर्स है San Francisco, California in United States.
On which day Uttarakhand celebrates its foundation day? The correct answer is option C. तो उत्तराखंड अपना स्थापना दिवस 9 नवंबर को मनाता है। और फ्रेंड्स 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग होकर बना था और ये 27वां राज्य था भारत का। इसके सीएम हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य और इसकी कैपिटल हैं देहरादून और गैरसैंण। और उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, नेपाल और Tibet autonomous region of China, यहाँ से ये अपनी बॉर्डर शेयर करता है। और मेरा भी ये होम स्टेट है। और यहाँ की अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजाजी नेशनल पार्क और फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है ना, और इंडियन मिलिट्री एकेडमी और नंदा देवी पीक, कामेत माउंटेन, ये सभी उत्तराखंड में हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी Static GK के अगर हम देखें। AIM Serious Innovation Program has been started for school children of India and which country? The correct answer is option B. AIM Serious Innovation Program Bharat और रशिया के स्कूली बच्चों के लिए शुरू किया गया है। AIM का मतलब है अटल इनोवेशन मिशन। फ्रेंड्स इस प्रोग्राम के तहत students, educators and mentors 8 virtual products and mobile applications create करेंगे जो कि artificial intelligence, health and wellbeing आदि से जुड़ी होगी। रशिया की अगर बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं मिखाइल मिशुस्टिन और कैपिटल है मॉस्को और यहाँ की करेंसी है रशियन रूबल। अपर हाउस को कहते हैं फेडरेशन काउंसिल और रशिया का जो लोअर हाउस है इसे बोलते हैं स्टेट डूमा। और मॉस्को में काफ़ी सारे कॉम्प्लेक्स हैं जिन्हें क्रेमलिन कहा जाता है, तो इसे रशिया जो रशियन प्रेसिडेंट है इनके ऑफिशियल रेजिडेंस के नाम से जाना जाता है। फ्रेंड्स एक एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आया था कि ऑप्शंस में 4 कंट्रीज के प्रेसिडेंट्स के नाम दिए गए थे और पूछा गया था कि इनमें से कौन पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, तो उस क्वेश्चन का आंसर था व्लादिमीर पुतिन। तो ये रशिया के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, अभी तो राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं, इससे पहले ये प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इसी तरह से क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि United Nations general secretary Antonio Guterres ये किस देश के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, तो फ्रेंड्स आंसर होगा पुर्तगाल। साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और ब्रिक्स की इस बार जो चेयरमैनशिप है वो रशिया के पास है। और इस बार जो ब्रिक्स Summit होने जा रही है इसका जो थीम है वो है BRICS partnership for global stability, shared security and innovative growth. और हाल ही में रशिया में एक एक्सरसाइज हुई है, मिलिट्री एक्सरसाइज, जिसका नाम था कवकॉच या फिर कॉकेसस भी इसको कहा जाता है। तो इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया है, हालांकि पहले इंडिया इसमें पार्टिसिपेट करने वाला था। आगे बढ़ते हैं। Prime Minister Narendra Modi inaugurated the state of the art office cum residential complex of Income Tax Appellate Tribunal at which place?
The correct answer is option C. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड़ीसा के कटक में आयकर अपीलीय अधिकरण के अत्याधुनिक कार्यालय सह आवासीय परिसर का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जितने भी प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाते हैं ये सभी आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ये इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल है इसकी स्थापना 25 जनवरी 1941 में हुई थी। ये डायरेक्ट टैक्सेस से जुड़े मामलों में डील करती है और इसके द्वारा सुनाया गया फैसला अंतिम होता है। और फ्रेंड्स, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी इसे पार्लियामेंट एक्ट के द्वारा बनाया गया है, संविधान द्वारा यह बॉडी निर्मित नहीं है। इसे मदर ट्रिब्यूनल भी कहते हैं। Which agency announced a cap of 30% of total volume of transactions processed in UPI by a third party app provider? The correct answer is option C. तो NPCI यानी National Payments Corporation India of India, तो इसने थर्ड पार्टी ऐप प्रोवाइडर के लिए यूपीआई में संसाधित कुल लेन देन के 30% कैप की घोषणा की है। फ्रेंड, जो ये आपको सभी सर्विसेज दिख रही हैं यूपीआई, आईएमपीएस और एनएसीएच, एपीएस, ये सभी एनपीसीआई द्वारा संचालित की जाती हैं। अब देखिए इसमें क्या कहा गया है कि इसका मतलब है कि किसी भी सिंगल थर्ड पार्टी ऐप को टोटल वॉल्यूम के अधिकतम 30% ट्रांजैक्शन की ही इजाज़त दी जाएगी। तो ये जो नियम है ये 1 जनवरी 2021 से लागू होगा। और अगर इसे फ्रेंड्स एक उदाहरण से समझें तो देखिए, मान लो कि जनवरी 2021 में आ, हर महीने अलग अलग प्लेटफॉर्म पर 3 अरब यूपीआई ट्रांजैक्शन होते हैं। अब इसका 30% यानी अधिकतम 90 लाख ट्रांजैक्शन ही किसी एक थर्ड पार्टी ऐप से एक महीने में किए जा सकते हैं। फ्रेंड्स, थर्ड पार्टी ऐप ये कहलाते हैं जो गूगल पे हो गया, फ़ोन पे, मोबिक्विक, पेटीएम, इस तरह के जो प्लेटफॉर्म होते हैं इन्हें थर्ड पार्टी ऐप्स कहते हैं। एनपीसीआई की अगर बात करें तो सेक्शन 8 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 के तहत बनी यह एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और 2008 में इसकी स्थापना की गई थी। दिलीप असबे इसके एमडी एंड सीईओ हैं। और फ्रेंड्स, ये एक अगस्त का आपके लिए Current Affairs है, इसको भी आप याद रखना। एनपीसीआई ने अपनी एक सब्सिडरी फर्म लॉन्च की है एनआईपीएल यानी एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड, और इसके जो सीईओ हैं वे हैं रितेश शुक्ला। तो ये सीईओ आप याद रखना, रितेश शुक्ला, आने वाले BANK EXAMS में पूछा जा सकता है। Recently India and China hold eighth corps commander level talks at Chushul. Where is Chushul located?
The correct answer is option A. तो हाल ही में भारत और चीन ने चुशूल में आठवीं कोर कमांडर स्तर की वार्ता की है और ये जो चुशूल है ये लद्दाख में है। फ्रेंड्स, जो ये चुशूल सब सेक्टर है ये लद्दाख के ईस्टर्न पार्ट में है और जो पेंगोंग त्सो लेक है इसके साउथ में है। और यहाँ के जो जो लद्दाख यूनियन टेरिटरी है इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं राधा कृष्ण माथुर, आर के माथुर। और फ्रेंड्स दो डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पर, लेह और कारगिल। लेह यहाँ पर सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। Which country chaired first BRICS finance ministers and central bank governors meet? The correct answer is option C. तो रशिया ने फर्स्ट ब्रिक्स वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक की अध्यक्षता की है और भारत की ओर से इसमें पार्टिसिपेट किया है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने। और फ्रेंड्स अगर हम ब्रिक्स की बात करें तो ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका इसी मेंबर कंट्रीज़ हैं, ये तो आप सभी को मालूम है। और फ्रेंड्स न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे कि ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता था, इसका हेडक्वार्टर शंघाई इन चाइना में है। ब्रिक्स की स्थापना 2009 में हुई थी। पहले इसको ब्रिक बोला जाता था और जब लेकिन 2010 में साउथ अफ्रीका भी इसमें ऐड हो गया तब इसको ब्रिक्स नाम दिया गया। तो जो ये ब्रिक टर्म थी ये जिमो नील इनके द्वारा दी गई थी। हालांकि कहा यह जाता है कि रूपा पुरुषोत्तमन इन्होंने इस टर्म को ईजाद किया था, ब्रिक को। In India WhatsApp Pay is available in how many regional languages? The correct answer is option B. तो भारत में व्हाट्सएप पे 10 क्षेत्रीय भाषाओं में उपलब्ध है। आपको पता ही होगा हाल ही में एनपीसीआई ने ग्रीन सिग्नल दिया था व्हाट्सएप पे को अपनी सर्विस इंडिया में लॉन्च करने के लिए। और फ्रेंड्स व्हाट्सएप ने इसके लिए 5 लीडिंग बैंक्स के साथ करार किया है, ICICI bank, HDFC bank, Axis bank, State Bank of India and Jio payments bank. और आपको पता ही होगा कि फेसबुक द्वारा 2014 में व्हाट्सएप को एक्वायर किया गया था। Who won the Paris Masters tennis title? The correct answer is option B. तो पेरिस मास्टर्स टेनिस खिताब जीता है रशिया के डेनिल मेडवेदेव ने और इन्होंने हराया है अलेक्जेंडर जेवरेव ने जेवरेव को। World Science Day for Peace and Development is celebrated every year on which day? The correct answer is option C. तो शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस हर साल 10 नवंबर को मनाया जाता है और इस बार इसका थीम रहा है science for and with society in dealing with COVID nineteen.
Which country has successfully launched the world's first 6G satellite into space to test the technology? The correct answer is option B. तो चाइना ने प्रौद्योगिकी का परीक्षण करने के लिए दुनिया का पहला 6G उपग्रह अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक लॉन्च किया है और ये लॉन्च किया गया है चाइना के ताइयुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से। अब इसमें जो हाई फ्रीक्वेंसी टेट्राहर्ट्ज वेव्स इनकी, इनकी, इन्हें यूज़ करके डेटा ट्रांसमिशन स्पीड को बढ़ाया जा सकेगा, ऐसा चाइना का कहना है। Which IIT developed multi-point temperature measurement sensor to increase efficiency of industrial ovens? The correct answer is option B. तो IIT मद्रास ने औद्योगिक, औद्योगिक ओवन की दक्षता बढ़ाने के लिए multi point temperature measurement sensor को विकसित किया है। Which umpire cre-, created the record for officiating in the most ODIs as an on-field umpire? The correct answer is option B. तो पाकिस्तान के अलीम दार ने ऑन फील्ड अंपायर के रूप में सबसे अधिक एक दिवसीय मैचों में अंपायरिंग का रिकॉर्ड बनाया है। यहाँ पर फ्रेंड्स क्रिकेट की बात हो रही है और इससे पहले ये रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका के अंपायर रूडी कोएर्टसन के नाम था, तो उनको ये सर, इन्होंने सरपास किया है और अब ये 210 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में अंपायरिंग करने वाले पहले अंपायर बन गए हैं और ये कीर्तिमान इन्होंने, ए, हासिल किया है पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के बीच चल रहे मैच में। और फ्रेंड्स आपको ये भी याद दिला दूं कि 2019 में इन्होंने ही स्टीव बकनर जो कि अंपायर रह चुके हैं, इनके टेस्ट अंपायर के रिकॉर्ड को भी तोड़ा था, तो ये टेस्ट अंपायर भी सबसे ज़्यादा मैचेस में रह चुके हैं। Mumbai Indians won their fifth IPL T20 title by defeating which team? The correct answer is option A. तो मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर अपना पांचवा आईपीएल टी ट्वेंटी खिताब जीता है। और फ्रेंड्स इससे पहले मुंबई इंडियंस 2013, 2015, 2017 और 2019 में ये टाइटल जीत चुका है। और ये जो फाइनल खेला गया है ये दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया है, तो ये भी आप याद रखना, कभी-कभी स्टेडियम भी पूछ लेते हैं कि किस स्टेडियम में खेला गया। और ये रहा इसका स्कोर। तो दिल्ली कैपिटल्स ने 156, अ, रन स्कोर किए थे, जिसके जवाब में, अ, मुंबई इंडियंस ने 5 विकेट्स के लॉस पर 157 रन स्कोर किए। PM Narendra Modi inaugurated Institute of Teaching and Research in Ayurveda at which place?
The correct answer is option C. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Institute of Teaching and Research in Ayurveda ITRA का उद्घाटन गुजरात के जामनगर में किया। फ्रेंड्स, वैसे तो ये इंस्टीट्यूट पहले से यहाँ पर लोकेटेड है, लेकिन अब इसको इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस का दर्जा दे दिया गया है। तो अगर आप न्यूज़पेपर्स देखें या फिर गवर्नमेंट की साइट्स भी देखें तो वहाँ पर इसी तरह से इन्होंने हेडलाइंस बनाई है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस इंस्टीट्यूट का उद्घाटन करेंगे। तो हालांकि इनको अब इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस का दर्जा दिया गया है। और फ्रेंड्स, एक बात आप और याद रखना कि आयुष, इसकी फुल फॉर्म याद रखना। आयुष में जो ए वर्ड है, ए लेटर है, इसका मतलब है आयुर्वेदा, वाई का मतलब है योगा एंड नेचुरोपैथी, यू का मतलब है यूनानी, एस का मतलब है सिद्धा और एच का मतलब है होम्योपैथी। और friends, union minister of state in ministry of AYUSH हैं Shripad Yesso Naik. Which day is celebrated as the Public Service Broadcasting Day? The correct answer is option C. तो 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस के रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स, 1947 में इसी दिन Mahatma Gandhi All India Radio New Delhi studio में आए थे और पार्टीशन के बाद हरियाणा के कुरुक्षेत्र में अस्थायी रूप से रह रहे लोगों को इन्होंने यहाँ से संबोधित किया था। Who inaugurated National Institute of Ayurveda in Jaipur? The correct answer is option C. तो जयपुर में राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान का उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये इंस्टीट्यूट भी फ्रेंड्स पहले से यहाँ पर लोकेटेड है और लेकिन इसको अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। और आपको पता ही होगा जयपुर जो है वो राजस्थान की कैपिटल सिटी है। और जयपुर का जो स्थापना है, जयपुर की स्थापना ये 1727 में आमेर के रूलर जय सिंह सेकंड द्वारा किया गया था। जयपुर को पिंक सिटी भी बोला जाता है। और फ्रेंड्स, जयपुर में दो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। First is Amber Fort and second is Jantar Mantar. और फ्रेंड्स, अल्बर्ट हॉल म्यूजियम ये जयपुर में है, ये आप याद रखना, SSC में क्वेश्चन पूछा गया है। साथ ही जयपुर के चीफ आर्किटेक्ट रहे हैं विद्याधर भट्टाचार्य। तो ये सभी पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इनको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। Which state got its first Ramsar site at Kabartal? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स, बिहार की काबरताल को रामसर साइट का टैग दिया गया है। और अब बिहार में जो ये काबरताल है इसको रामसर साइट का टैग दिए जाने के बाद भारत में टोटल रामसर साइट्स हो गई हैं 39। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। और फ्रेंड्स, अगर हम रामसर कन्वेंशन की बात करें तो जो वेटलैंड्स होते हैं जिन्हें आर्द्र आर्द्र भूमि भी कहा जाता है, तो इनके कंजर्वेशन और वाइज यूज़ के लिए एक इंटरनेशनल ट्रीटी साइन की गई थी ईरान के शहर रामसर में, और इसकी दिनांक थी 2 फरवरी 1971। तो इस दिन ये ट्रीटी साइन हुई थी। इसीलिए फ्रेंड्स 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे यानी विश्व आर्द्र भूमि दिवस भी मनाया जाता है।
और फ्रेंड्स, नमी या जो दलदली भूमि होती है उस वाले क्षेत्र को आर्द्र भूमि या वेटलैंड्स कहा जाता है। जो ये आर्द्र भूमि होती है ये जल को प्रदूषण मुक्त बनाती है। इन्हें किडनीज ऑफ द लैंडस्केप यानी भूदृश्य के गुर्दे, ये ऐसा भी कहा जाता है। और एक बात आप और याद रखना, नल से जल स्कीम ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है जिसके तहत सभी घरों में 2024 तक पाइप्ड वाटर कनेक्शन दिए जाने का प्रावधान है। तो इसके लिए जो ये वेटलैंड्स हैं ये भी काफ़ी अहम भूमिका निभाएंगे। और फ्रेंड्स, हाल ही के अगर Current Affairs की बात करें तो उत्तराखंड को भी अपना पहला रामसर वेटलैंड मिला है जिसका नाम है आसन कंजर्वेशन रिजर्व। तो याद रखना, बिहार का फर्स्ट है काबरताल और उत्तराखंड का फर्स्ट है आसन कंजर्वेशन रिजर्व। आगे बढ़ते हैं। Who authored the book Your Best Day is Today? The correct answer is option C. तो अनुपम खेर जो कि अभिनेता हैं, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है Your Best Day is Today. और अगर इनकी और पुस्तक की बात करें तो Lessons Life Taught Me Unknowingly an Autobiography, ये भी अनुपम खेर ने लिखी है। साथ ही आप खुद ही बेस्ट हैं, ये भी अनुपम खेर द्वारा लिखी गई है। Who among the following inaugurated Sarhad Vistar Vikas Vikasotsav 2020 in Gujarat? The correct answer is option A. Friends, ये इसका करेक्ट आंसर ए है, आप याद रखना। तो अमित शाह ने गुजरात में सरहद विस्तार विकासोत्सव 2020 का उद्घाटन किया है और ये है गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में। और फ्रेंड्स, इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया, इस इस इवेंट को बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंडर ऑर्गेनाइज किया गया है। जो ये बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम है इसको 1993-94 में as a centrally sponsored scheme की तरह लॉन्च किया गया था। और फ्रेंड, जो ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है सरहद विस्तार विकासोत्सव 2020, तो इसका मकसद ये है कि जो भी रिमोट एरियाज़ में या फिर जो भी बॉर्डर विलेजेस हैं वहाँ पर हेल्थ, एजुकेशन और रोड कनेक्टिविटी ये अच्छी तरह से प्रोवाइड कराई जा सके। Sachaman Limbu, who died recently, was the former chief minister of which state? The correct answer is option A. तो हाल ही में दिवंगत हुए साचमन लिम्बो ये सिक्किम राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे और ये सिक्किम के फोर्थ चीफ मिनिस्टर रहे हैं, जो कि सेवनटीन्थ जून 1994 से ट्वेल्थ दिसंबर 1994 तक सिक्किम के चीफ मिनिस्टर रहे हैं। और फ्रेंड्स, अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो सिक्किम के चीफ मिनिस्टर हैं प्रेम सिंह तमांग, यहाँ के गवर्नर हैं गंगा प्रसाद और कैपिटल है गैंगटॉक। और अगर हम सिक्किम के बॉर्डर की बात करें तो तिब्बत, नेपाल, भूटान और वेस्ट बंगाल से ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। और सिक्किम का जो कंचनजंगा नेशनल पार्क है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है।
साथ ही फ्रेंड्स ये मैप भी आप देख लीजिए। देखिए इसमें आपको जो नेपाल, बांग्लादेश और भूटान, इन तीनों के बीच में जो आपको रेड सर्कल दिख रहा है तो ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर को डिनोट करता है। तो फ्रेंड्स जो ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर है ये 22 किलोमीटर लंबा है और 22 किलोमीटर चौड़ा और 60 किलो, किलोमीटर लंबा एक कॉरिडोर है। तो जितना भी हमारा नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं तो उनको बाकी का जो भारत है, रेस्ट ऑफ इंडिया, उससे यही कॉरिडोर जोड़ता है। ये वेस्ट बंगाल में आता है, तो ये आप याद रखना। Which country has been removed from the United States state sponsor of terrorism list? The correct answer is option C. तो अमेरिकी state sponsor of terrorism list से सूडान देश को हटाया गया है। और फ्रेंड्स इस लिस्ट में अब जो बचे हैं वे तीन कंट्रीज हैं, सीरिया, ईरान और नॉर्थ कोरिया। और सूडान की कैपिटल है खार्टूम और करेंसी है सूडानीज पाउंड। और फ्रेंड्स साउथ सूडान की कैपिटल है जुबा और यहाँ की करेंसी है साउथ सूडानीज पाउंड। तो ये दोनों मैंने आपके लिए अलग-अलग इसीलिए लिखी है ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, क्योंकि ऑप्शन में फोर्थ ऑप्शन इस तरह से भी आ सकता है, क्वेश्चन में फोर्थ ऑप्शन इस तरह से भी आ सकता है कि आपको सी ऑप्शन सूडान दिया हो और फोर्थ ऑप्शन आपको दिया हो साउथ सूडान, तो यहाँ पर कन्फ्यूजन हो जाता है, इसलिए आप याद रखना। India celebrates Ayurveda day on which occasion? The correct answer is option B. तो भारत धनतेरस के दिन आयुर्वेद दिवस मनाता है और 2016 में शुरू किया गया था और इस साल 2020 में भारत ने फिफ्थ आयुर्वेदा डे मनाया है। तो इस साल ये पड़ा है 13 नवंबर यानी फ्राइडे को। The fifth Scorpene class submarine Vagir has been launched at, at which dockyard? The correct answer is option C. तो पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी वागीर ये friends Mazagon dock ship ship builders द्वारा लॉन्च की गई है। और फ्रेंड्स देखिए भारत का एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है प्रोजेक्ट 75। तो इसके तहत 6 कलवरी क्लास सबमरीन्स इंडिया में बनाई जा रही हैं। इनको डिजाइन किया है French naval defence and energy company DCNS ने। और इससे पहले फ्रेंड्स जो इस सीरीज़ में फर्स्ट जो हमारी सबमरीन रही है उसका नाम है आईएनएस कलवरी और इसके बाद खंडेरी, करंज और वेला ये सभी लॉन्च हो चुकी हैं। तो जो ये सबमरीन्स हैं ये anti surface warfare, anti submarine warfare, intelligence gathering, mine laying और एरिया सर्विलेंस इस तरह की सुविधा प्रोवाइड कराती हैं, इस तरह की सर्विसेज प्रोवाइड कराती हैं।
India's first solar based integrated multi village water supply project has been launched in which state? The correct answer is option D. तो भारत का पहला सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना अरुणाचल प्रदेश में शुरू की गई है। और फ्रेंड्स, इस परियोजना को लॉन्च किया है यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति गजेंद्र सिंह शेखावत जी द्वारा। फ्रेंड्स, जो ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति है ये मई 2019 में बनाई गई थी और इसे बनाने के लिए दो मिनिस्ट्रीज का मर्जर किया गया था, ministry of drinking water and sanitation and ministry of water resources, river development and Ganga rejuvenation. इन दोनों मिनिस्ट्रीज को मिलाकर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति बनाई गई थी। Which city will host the International Bird Festival? The correct answer is option C. तो उत्तर प्रदेश का गोरखपुर शहर अंतर्राष्ट्रीय पक्षी उत्सव की मेजबानी करेगा और ये होगा फरवरी 2021 में। और फ्रेंड्स, आप एक चीज़ और याद रखना, जो ये रामगढ़ ताल है ये भी गोरखपुर शहर में है। Who will head the 21 member interministerial committee for strengthening the capital goods sector? The correct answer is option C. Capital goods sector को मजबूत बनाने के लिए 21 सदस्यीय अंतर मंत्रालय समिति, इसके प्रमुख होंगे secretary of the department of heavy industries. इस कमेटी के फॉर्मेशन की घोषणा की है प्रकाश जावड़ेकर जी ने। फ्रेंड्स, प्रकाश जावड़ेकर जी के पास तीन मिनिस्ट्रीज हैं, ministry of environment, forest and climate change, ministry of information and broadcasting, ministry of heavy industries and public enterprises. अच्छा, जो ये मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज है, इसमें इस मिनिस्ट्री में हैवी शब्द का अर्थ है कि ऐसा सेटअप जिसमें लार्ज मशीनरीज यूज होती हों या फिर इस तरह के प्रोडक्ट्स जिन्हें बड़े प्लांट्स द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। तो steel industry, automotive, petroleum and mining industries, ये सभी हैवी इंडस्ट्रीज के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं। Who among the following topped EdelGive Hurun India Philanthropy List 2020? The correct answer is option B. तो विप्रो के फॉर्मर चेयरमैन अजीम प्रेमजी ने EdelGive Hurun India philanthropy list यानी परोपकारी या फिर जनहितैषी जो लोगों की सूची बनाई है, इसको टॉप किया है। और इसमें सेकंड नंबर पर रहे हैं एचसीएल टेक्नोलॉजी के फाउंडर चेयरमैन शिव नादर। उसके बाद रहे हैं तीसरे नंबर पर रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी। फोर्थ नंबर पर रहे हैं आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन कुमार मंगलम बिरला। और फिफ्थ नंबर पर रहे हैं वेदांता ग्रुप के चेयरमैन अनिल अग्रवाल। और अगर वुमेन की बात करें तो इसमें नंबर वन पर रही हैं Rohini Nilekani.
ये फ्रेंड्स पूरी लिस्ट है, आप इसको यहाँ से देख सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर हुरुन द्वारा जारी की गई एक और लिस्ट की बात करें तो लगातार नौवें साल मुकेश अंबानी ने हुरुन इंडिया रीच लिस्ट को टॉप किया है। आगे बढ़ते हैं। Who authored the book titled I am no Masiha? The correct answer is option A, मैं मसीहा नहीं। इस पुस्तक को लिखा है एक्टर सोनू सूद ने और इसमें इन्होंने लिखा है मीना के अय्यर के साथ, क्योंकि टाइटल में दिया गया है सोनू सूद विद मीना के अय्यर। और फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना कि सोनू सूद को एसडीजी यानी sustainable development goals special humanitarian action award दिया गया था। फ्रेंड्स इस करंट अफेयर में कई लोगों ने इसमें गलत शो किया है क्योंकि न्यूज़पेपर्स ने भी इसमें मिसलीड किया था। ये यूएनडीपी द्वारा नहीं दिया गया था इनको, बल्कि ये जो पंजाब सरकार का जो प्लानिंग डिपार्टमेंट है उसके द्वारा ये अवार्ड इनको दिया गया था। तो याद रखना ये यूएनडीपी द्वारा नहीं दिया गया था, यूनाइटेड नेशंस की जो एजेंसी है उसके द्वारा नहीं दिया गया था, ये पंजाब सरकार की जो प्लानिंग डिपार्टमेंट है उसके द्वारा ये अवार्ड इनको दिया गया था। India's longest single lane motorable suspension bridge Dobra Chanthi was inaugurated in which state? The correct answer is option B. Bharat का सबसे लंबा single lane motorable suspension bridge Dobra Chanthi, इसका उद्घाटन उत्तराखंड राज्य में किया गया और ये उद्घाटन किया उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत जी द्वारा। इस ब्रिज की लंबाई है 725 मीटर और ये उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। और फ्रेंड्स उत्तराखंड की गवर्नर है बेबी रानी मौर्य और यहाँ की जो विंटर कैपिटल है वो है देहरादून और समर कैपिटल है गैरसैंण। उत्तराखंड से जुड़े अगर और Current Affairs की बात करें तो देखिए उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सौर स्वरोजगार योजना इसको लॉन्च किया था। साथ ही उत्तराखंड के सीएम ने आंचल अमृत योजना इसको भी लॉन्च किया था। और फ्रेंड्स उत्तराखंड के सीएम ने फर्स्ट पिरुल पावर प्रोजेक्ट इसको उत्तराखंड राज्य में लॉन्च किया था। फ्रेंड्स पिरुल का मतलब होता है जो चीड़ की नुकीली पत्तियां होती है ना, उसको पिरुल कहते हैं। वो झड़ जाती हैं फिर सूख जाती हैं, तो उन्हीं को पिरुल बोला जाता है। साथ ही फ्रेंड्स आसन कंजर्वेशन रिजर्व इसको रामसर साइट का टैग दिया गया है, ये उत्तराखंड में लोकेटेड है। Finance Peer has roped in whom as its brand ambassador? The correct answer is option B. तो फाइनेंस पीयर ने क्रिकेटर रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। फ्रेंड्स जो ये फाइनेंस पीयर है, ये जो लोग अपनी जो लोग एजुकेशन फीस नहीं दे सकते, स्कूल फीस नहीं दे सकते, तो उनको इंस्टॉलमेंट बेसिस पर वो हेल्प प्रोवाइड कराता है, वो फाइनेंस की सुविधा प्रोवाइड कराता है फाइनेंस पीयर। अच्छा, और इसके फाउंडर एंड सीईओ हैं रोहित गजभिये। रोहित शर्मा से अगर जुड़े हुए हम Current Affairs की बात करें तो रोहित शर्मा को डॉक्टर ट्रस्ट, इसका भी ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में बनाया गया है। डॉक्टर ट्रस्ट जो है ये हेल्थ रिलेटेड डिवाइसेस बनाती है। साथ ही ओकली, जो कि ओकली फ्रेंड्स ये गोगल्स, सनग्लासेस इन सबको बनाती है, इसने भी रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया हुआ है। साथ ही Spanish football league La Liga, इसने भी रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया हुआ है। साथ ही वेगा, वेगा जो है फ्रेंड्स ये पर, जो ब्यूटी एक्सेसरीज हैं या फिर पर्सनल केयर अप्लायंसेज हैं, इन सबको मैन्युफैक्चर करती है, तो इसने भी अपना ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा को बनाया हुआ है। Which payments bank will offer comprehensive car insurance in association with Bharti AXA General Insurance? The correct answer is option C. Bharti AXA General Insurance के साथ एयरटेल पेमेंट बैंक व्यापक कार बीमा की पेशकश करेगा। तो जो भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस है इसके सीईओ और एमडी हैं संजीव श्रीनिवासन और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। एयरटेल पेमेंट्स बैंक के सीईओ हैं अनुब्रता विश्वास और हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। Who has been conferred with Tata Literature Live Lifetime Achievement Award 2020? The correct answer is option B. Tata Literature Live Lifetime Achievement पुरस्कार से रस्किन बॉन्ड को सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स काफ़ी फेमस राइटर हैं ये, इनकी और भी रचनाएं आप जरूर देखें, एग्जाम में पूछी जाती हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड उन्नीस सौ बयानवे में मिला था इनकी रचना our trees still grow in Dehra इसके लिए। Who launched the book titled Thavasmi Life and Skills Through the Lens of Ramayana? The correct answer is option A. तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वेंकैया नायडू जी, इन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है Thavasmi life and skills through the lens of Ramayana. और इसके जो ऑथर हैं वे हैं रालाबंदी श्रीरामा चंद्रधर और अमारा सरदा दीप्ति। तो फ्रेंड्स जो ये बुक है ये एक फादर और उसकी डॉटर के बीच संवाद के जरिए रामायण की स्टोरी को प्रेजेंट करती है। फोर वॉल्यूम्स में ये बुक है। Which insurance company has launched cancer sends no notifications campaign? The correct answer is option B. तो भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस ने कैंपेन अपना शुरू किया है कैंसर सेंड्स नो नोटिफिकेशंस। तो फ्रेंड्स इसका मोटिव यही रहा है कि अगर आपको कुछ भी इस तरह के सिम्टम्स लगे जो कि नेचुरल ना हो तो आप उनका चेकअप जरूर कराएं, क्योंकि वो कैंसर भी हो सकता है, है ना। तो बस इसीलिए ये एक कैंपेन इन्होंने शुरू किया है। अच्छा फ्रेंड्स, इसमें मेरे को एक ये ट्वीट भी इनका मिला जिसमें इन्होंने बताया है कि जो ये सर्वाइकल कैंसर है, ये इसकी वैक्सीन भी आती है जो कि 9 से 26 साल तक की जो विमेन है वो इसको अवेल कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी हमारी आप लोग गर्ल्स व्यूवर्स हैं, हमारी Current Affairs जो देख रही हैं, तो इस बात को आप ध्यान रखना क्योंकि काफ़ी सीरियस ये कैंसर होता है। और जितना भी लेडीज़ में कैंसर होता है, जितने भी कैंसर होते हैं उनमें 16.5% कैंसर सर्वाइकल कैंसर होता है। तो इसलिए अपनी सुरक्षा अपने हाथ है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में आप ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा है। Who will be the new managing director and chief executive of Petronet LNG Limited? The correct answer is option D. तो पेट्रोनेट LNG लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी ये होंगे अक्षय कुमार सिंह और ये रिप्लेस करेंगे प्रभात सिंह को। फ्रेंड्स, जो ये पेट्रोनेट है ये चार कंपनियों का एक जॉइंट वेंचर है, Indian Oil Corporation, GAIL, Oil and Natural Gas Corporation और BPCL यानी Bharat Petroleum Corporation Limited. Asif Basra who recently passed away belong to which of the following profession? The correct answer is option A. तो आसिफ बसरा जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये बॉलीवुड एक्टर रहे हैं और भी इंडस्ट्रीज में इन्होंने काम किया है बॉलीवुड के अलावा, तो मुख्य रूप से ये एक्टर रहे हैं। और हिमाचल प्रदेश में इन्होंने सुसाइड कर लिया एक प्राइवेट गेस्ट हाउस में, ऐसा कहा गया है पुलिस द्वारा। चिल्ड्रंस डे और Bal Divas in India is celebrated every year on which day? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स, भारत में जो बाल दिवस है ये 14 नवंबर को मनाया जाता है क्योंकि इस दिन जवाहरलाल नेहरू जी की जन्मतिथि है। ये जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म जो है ये चौदह नवंबर फोर्टीन नवंबर 1889 में इलाहाबाद में हुआ था। अच्छा, वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे ये 20 नवंबर को मनाया जाता है। पहले भारत भी 1964 तक 20 नवंबर को ही ये दिन मनाया करता था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू जी की डेथ जब 1964 में हुई तो उनकी याद में, क्योंकि कहा जाता है कि इनको बच्चों से काफ़ी प्यार था, चाचा नेहरू इनको कहते थे, तो इन्हीं की मेमोरी में जो चिल्ड्रन डे है भारत में ये 14 नवंबर को मनाया जाता है। और फ्रेंड्स, ये हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, ये आप सभी को मालूम होगा, और लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर भी रहे हैं हमारे देश के। और साथ में आप सभी Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके फ्रेंड्स ये जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.